नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। हमारी बुक चल रही है how to win friends and influence people, जिसको Lok Vyavhaar के नाम से भी जाना जाता है। लिखी है dalecarnegie ने। उसका ये तीसरा पार्ट है, जो कि है लोगों को अपने सोचने के तरीके से कैसे जीतें ताकि आपकी सोच को लोग लाइक करें। उसका सब चैप्टर वन है, कभी भी बहस में ना पड़ें। किसी से कोई भी बहस जीती नहीं जा सकती दोस्तों। दोस्तों, बहस का कोई फ़ायदा नहीं होता है। दस में से नौ बार दोनों पार्टीज़ को ये लगता है कि एंड में वही सही थे, लेकिन उनमें से शायद कोई एक ही सही होता है अगर फैक्ट्स को देखा जाए तो। मान लीजिए बहस हो रही है, आप हार गए तो आप हार गए, लेकिन अगर आप जीत भी जाते हैं तब भी आप सामने वाले पर्सन को हार जाते हैं, क्योंकि उसका जो आपने अभिमान तोड़ा है, उसका जो गर्व तोड़ा है, उसकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट की आपने धज्जियाँ उड़ाई हैं, वो कभी भी आपका नहीं हो सकता। वो अभी भी माने और अनमाने ढंग से अपनी सोच पे अडिग रहता है। इसलिए कभी भी बहस नहीं करनी चाहिए। इसे ऐसे बचना चाहिए जैसे एक अर्थक्वेक से बचते हैं या तो एक रसल वाइपर या सांप से बचते हैं। एक बहुत ही जानी मानी पत्रिका थी, उसमें उन्होंने बहुत सारे सुझाव दिए थे कि कैसे असहमति को बहस में बदलने से रोकें। तो वो फॉलोइंग ये पॉइंट्स थे। दोस्तों, पहला पॉइंट है, अगर कोई आपको आपकी गलती बताता है तो उसका thank you कहें, कृतज्ञ रहें कि आपके पॉइंट ऑफ व्यू को तो उसने सुना, लेकिन उसने आपको दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू भी बताया है जो शायद आपके दिमाग में ना आया हो। शायद ये अवसर आपके पास है कि आप कोई गंभीर गलती करने जा रहे हो और उससे पहले ही आपको सामने वाले ने टोका है। सेकंड पॉइंट है दोस्तों, अपनी पहली रिएक्शन पर कंट्रोल करें, उस पर कभी भी भरोसा ना करें, क्योंकि जब भी हम कभी ऐसी असहमति होती है तो सबसे पहले हम डिफेंस मोड में चले जाते हैं कि हमें अपना बचाव करना होता है जो हमने बोला है उसके उसका। ठंडे दिमाग से सोचें, हो सकता है आप अपने सर्वश्रेष्ठ रूप में ना होकर सबसे खराब रूप में उसके सामने प्रस्तुत हो रहे हों। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, पहले पूरी बात सुनें। अपना विरोधी जो है, अपना सामने वाला जो है या आपके जिससे असहमति है, उसकी पूरी बात सुनें, उसको बीच में ना टोकें और बार-बार बीच में ना टोकें, बोलें नहीं, उसको अपनी बात पूरी बोलने दें। और इससे क्या होता है कि असहमति की दीवार खड़ी होती है, आप लोगों में भेद एक दीवार खड़ी हो जाएगी जिससे आप कभी भी फ्रेंड्स नहीं बन पाएंगे। तो उन क्षेत्रों को, उन पॉइंट्स को ढूंढें जिनसे आप ये एक पुल बना सकते हो, एक आपस में ब्रिज बना सकते हो जिस पर आपके विरोधी सहमत हों। उन पॉइंट्स को पहले उजागर करें, बाकी पॉइंट्स को रहने दें थोड़ी देर के लिए। तो इससे हो सकता है आपके विरोधी जो हैं वो सोचें कि हाँ, हम इस इस पॉइंट पे सहमत हैं, हो सकता है कुछ एक पॉइंट असहमति के हों, उस पर चर्चा कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, ईमानदार रहें। अपनी गलती को हमेशा मानें, लेकिन साथ साथ में अपनी गलती को हमेशा मानें और उन बिंदुओं पे ध्यान दें जहाँ पे आपसे गलती हुई है। वो जल्दी से जल्दी, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी एक्सेप्ट करें, जिससे सामने वाले का गुस्सा शांत हो, वो भी शांत दिमाग से आप दोनों के फैक्ट्स के ऊपर बात करें जिस बात पे चर्चा हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, एक प्रॉमिस करें कि आप सामने वाले की बातों को सुनेंगे, उसका विरोध नहीं करेंगे। ऐसा हो सकता है कि वो सही हो और आप आगे ही आगे बहस में बढ़ते जाएं बढ़ते जाएं और अंत में जाके आपको खुद ये पता चले कि आप ही गलत थे। तो सामने वाले विरोधी को ये बोलने का मौका मिल जाएगा कि देखा, मैंने तो आपको पहले ही कहा था पर आपने सुना नहीं। या किसी और से भी ये कह सकते हैं कि देखा, मैंने इसको पहले ही कहा था कि ये ये चीज़ है, लेकिन इसने पहले उन चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया, तो इसी की गलती है। तो उससे क्या होगा, आपको और शर्मिंदा होना पड़ सकता है। तो हमेशा सामने वाले के बोले हुए विचारों पर भी ध्यान दें। आप में इंटरेस्ट दिखाने वाले का thank you बोलें, क्योंकि वो भी किसी चीज़ को परख के उन चीज़ के बारे में वो सही है या गलत है उतना भी सोचने के लिए टाइम निकाल रहा है और वही सेम टॉपिक के बारे में सोच रहा है। तो उसको थैंकफुल हों, उसका उसका धन्यवाद करें कि वो भी उसी टॉपिक के बारे में विचार कर रहा है या असहमत भी है, तब भी उसका thank you बोलें। सामने वाले को अपनी मदद करने वाला समझें और इससे आप दोनों के बीच में एक दोस्ती का पुल बन सकता है। एक और पॉइंट है दोस्तों, अपने एक्शन को टाल दें। आप जो भी एक्शन लेने वाले हैं उस टाइम पर उसको टाल दें और उस टॉपिक के बारे में किसी और दिन या किसी और वक्त के लिए मीटिंग रख लें। लेकिन उस मीटिंग में जाने से पहले खुद से विचार करें, खुद से बहुत सारे सवाल करें, जैसे क्या मैं सही था, क्या मेरा प्रतिद्वंदी जो है वो सही हो सकता है।
दोस्तों, नेक्स्ट चैप्टर है दुश्मन बनाने का एक सबसे आसान तरीका और उसे कैसे अवॉइड करें। थियोडोर रूजवेल्ट का एग्जाम्पल यहाँ दिया गया है, जो कि अमेरिका के भूतपूर्व राष्ट्रपति थे। तो dalecarnegie बोलते हैं कि वो कहते थे कि अगर मैं किसी भी मामले में 75% भी ठीक हूँ, एक्यूरेट हूँ, तो कहना ही क्या है, मुझे कोई दुनिया के व्यक्ति हरा नहीं सकता। लेकिन दुर्भाग्य से हम 55% भी ठीक नहीं होते। और अगर 20वीं शताब्दी के महानतम व्यक्तियों में से एक का ऐसा कहना है तो मेरी और आपकी तो हस्ती ही क्या है। दोस्तों, हम शब्दों से ही नहीं लेकिन अपने हाव भाव से भी किसी को भी ये जता सकते हैं कि आप उसके बारे में उस टाइम पर क्या सोच रहे हैं, आप उसको गलत ठहराना चाहते हैं या उससे आपके मतभेद हैं। और इससे क्या होगा, इससे यही होगा कि आपके और उसके बीच में मतभेद बढ़ते चले जाएंगे। आप जो देखने से, अपनी लुक्स से उसको लुक्स देते हो, तो उससे उसका जो कॉन्फिडेंस है, उसका जो आत्मविश्वास है, उसका जो मान सम्मान है अपनी नज़रों में, वो तार तार हो जाता है। आप चाहे कितने भी तर्क दें, सामने वाला व्यक्ति कभी भी अपने माइंडसेट को नहीं छोड़ता है। उसको छोड़ने के लिए उसको फैक्ट्स पे ध्यान देना पड़ेगा। तो कभी भी किसी भी चीज़ की शुरुआत करने के लिए ये वर्ड्स ना कहें कि मैं आपको गलत ठहराने वाला हूँ या मैं आपको ये प्रूव करने वाला हूँ कि तुम गलत हो। उसके लिए आप चतुराई का इस्तेमाल करें, सूझबूझ का इस्तेमाल करें, फ्रेंडली माहौल बनाने की कोशिश करें। दोस्तों, आप अपनी बात प्रूव करने के लिए ऐसा भी कह सकते हैं कि आइए फैक्ट्स को देखते हैं, हो सकता है मैं गलत हूँ और आम तौर पर कई बार मैं गलत हो भी जाता हूँ, लेकिन आइए तथ्यों को देखते हैं, क्या पता कौन गलत है कौन सही है। और अगर मेरी गलती हुई तो मैं उस गलती को जल्दी से जल्दी सुधारना चाहता हूँ। socrates महान व्यक्ति थे, दार्शनिक थे, उन्होंने कहा था कि मैं एक ही बात जानता हूँ कि मैं कुछ नहीं जानता। दोस्तों, बहुत कम लोग लॉजिकल होते हैं। हम में से ज़्यादातर लोग जज्बाती होते हैं। वो पहले से अपनी धारणाएं मन में बैठा रखते हैं, चाहे वो क्रोध के लिए हो, चाहे वो अहंकार के लिए हो, चाहे वो गुस्से के लिए हो, चाहे वो भय की हो। पहले से ही वो माइंडसेट बैठा के रखते हैं कि मैं ये रिएक्शन दूंगा अगर कुछ ऐसी बात हुई तो। तो सिद्धांत ये है कि हमेशा सामने वाले व्यक्ति के विचारों का सम्मान करें और कभी भी उसको सामने से ये ना कहें कि आप गलत हो। दोस्तों, नेक्स्ट चैप्टर है, अगर आप गलत हैं तो अपनी गलती तुरंत मान लें। सिद्धांत यही है कि सबसे पहले अगर आप गलत हैं, अपनी गलती तुरंत ही मान लें। एक क्षण भर भी किसी को मौका ना दें कि वो आपकी गलती को ढूंढ के आपको बताए। उससे पहले ही आप गलती अगर कोई बताता भी है तो उसे खुले दिल से स्वीकार करें। दोस्तों, खुद की गलती मानना एक हिम्मत का काम होता है और उससे खुद के अंदर संतुष्टि भी होती है।
कोई भी मूर्ख अपनी गलतियों के लिए बहाने बना सकता है और ज़्यादातर मूर्ख यही करते हैं। परंतु अगर आप उसी समय अपनी गलती को मान लेते हैं तो आपको एक सम्मान और प्रतिष्ठा का अनुभव होता है। आपको लगता है कि आपने अपनी गलती मानकर एक अच्छा काम किया है। दोस्तों, नेक्स्ट चैप्टर है शहद की एक बूंद। इसमें अब्राहम लिंकन का कहना था कि एक गैलन सिरके से ज़्यादा एक बूंद शहद की ज़्यादा मक्खियों को बुला सकती है, अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकती है। अमेरिका के एक पुराने भूतपूर्व राष्ट्रपति थे, वो कहते हैं कि अगर आप मेरी ओर मुक्का ताने आएंगे तो यकीन मानिए मैं आपसे तुरंत ज़्यादा डबल स्पीड से आपकी ओर मुक्का ताने हुए आऊँगा। दोस्तों, आप अगर गुस्सा हैं और सामने वाले को गुस्से में दो चार भले बुरे शब्द कह देते हैं, थोड़ी देर में आपकी भड़ास निकल जाती है, आपका गुस्सा शांत होता है, तब क्या सिचुएशन होगी? सामने वाला क्या आपके समर्थन करेगा? बिल्कुल नहीं। वो भी आपके ऊपर उतना ही गुस्सा करेगा, उतना ही आपको हो सकता है वो वाद विवाद करे, बातें बोले या गालियाँ दे। तो वुड्रो विल्सन जो राष्ट्रपति थे वो ऐसा कहते थे कि अगर आप मेरी तरफ मुक्का तान के आएंगे तो मैं भी आपकी तरफ मुक्का तान के आऊँगा, लेकिन अगर आप ये शब्द बोलते हैं कि आइए बैठकर चर्चा करते हैं, देखते हैं क्या तथ्य हैं, हो सकता है हम में से कोई एक गलत हो, तो मैं उसका खुले दिल से समर्थन करूंगा और हम दोनों उस पर चर्चा करेंगे, फैक्ट्स को देखेंगे, तब देखेंगे कौन सही है और कौन गलत है। इसी तरह दोस्तों, अगर आप किसी को ये एहसास दिलाना चाहते हैं कि आप उनके दोस्त हैं, उनके दुश्मन नहीं हैं, तो उनसे प्यार से बात करें, कभी भी गुस्से से बात नहीं करें। और यही एक शहद की वो बूंद है जिससे आप सामने वाले के विचारों को बदल भी सकते हैं और उसे अपना मित्र भी बना सकते हैं। सिद्धांत नंबर चार है, दोस्ताना तरीके से शुरुआत करें। दोस्तों, नेक्स्ट चैप्टर है पांचवा, socrates का रहस्य। उनका क्या रहस्य था कि लोग उन्हें बहुत पसंद करते थे, उन्हें एक अच्छा फिलोसफर मानते थे। तो दोस्तों, कभी भी उनका कहना है कि सामने वाले को बहस के मुद्दे पर या ना वाले बातों पर कभी चर्चा ना करें, हमेशा उसी बात पर चर्चा करें जिस पे आप दोनों सहमत हों और धीरे-धीरे उस सहमति वाले पॉइंट्स को ढूंढते रहें। उससे क्या होगा, आपके बीच में एक दीवार नहीं बनेगी, आप दोस्त बनते चले जाएंगे। socrates हमेशा सामने वाले से वही तार्किक क्वेश्चन किया करते थे जिसका आंसर हाँ में होता था। वो हमेशा यही टेक्निक यूज़ करते थे और उसी टेक्निक की वजह से लोग हाँ हाँ बोलते बोलते उनके बताए हुए तथ्य पे, फैक्ट पे आ जाते थे और हार मान लेते थे। हमेशा सामने वाले को यही बता कि हमारा दोनों का लक्ष्य सेम है, लेकिन हमारा उस लक्ष्य तक पहुँचने का नज़रिया अलग अलग है, साधन अलग अलग है। इससे क्या होगा, दोनों में ज़्यादा दुश्मनी नहीं बनेगी और आप दोस्त बनकर रहेंगे। क्योंकि दोस्तों याद रखिए, अगर सामने वाला एक बार ना बोल देता है तो उसे उस ना से टस से मस करवाने में बहुत मुश्किल आती है। लेकिन अगर आप हाँ हाँ निकलवाते जाएंगे उस सामने वाले के मन से, मुंह से, तो आपको उस फैक्ट तक पहुंचने में आसानी होती है जिसे आप प्रूव करना चाहते हैं। साइकोलॉजिकली भी दोस्तों यही होता है कि जब कोई व्यक्ति ना बोल देता है ना, तो उसका पूरा नर्वस सिस्टम, उसका पूरा मस्कुलर सिस्टम वो डिफेंसिव मोड में आ जाता है, नेगेटिव मोड में आ जाता है। वो हमेशा अपनी बात को नकारात्मक तरीके से प्रूव करने में लगा रहेगा। और जब कोई व्यक्ति पॉजिटिव अप्रोच से होता है, अगर कोई हाँ करता है तो उसका पूरा बॉडी लैंग्वेज जो है वो पॉजिटिव दिखता है, वो आपकी तरफ आकर्षित होता है, आपकी बात सुनने के लिए आपकी तरफ आता है आगे को। लेकिन ना सुनने वाला व्यक्ति पीछे पीछे हटता जाता है, आपको इग्नोर करता जाता है। कोई भी ग्राहक है, पति पत्नी है या बच्चे हैं, उन्होंने अगर शुरू में ना कह दी तो उसको हाँ में बदलवाने में फिर socrates कहते थे कि आपको देवताओं जैसा या देवदूतों जैसा लॉजिक लगाना पड़ेगा, उतनी आप में क्षमता होनी चाहिए फिर उसको हाँ में चेंज करवाने के लिए। तो इससे बचने के लिए उन्हें हाँ करवाते रहें। तो सिद्धांत यही है कि तत्काल सामने वाले से हाँ में उत्तर करवाएं, जितना हाँ हो सके उतना बुलवाएं, जिससे आप उसकी ना को दूर रख सकें। ज़्यादातर लोग अपनी बात मनवाने के लिए बहुत बोलते हैं, वो बहस में बहुत ज़्यादा बोलते हैं और आप अगर उसको बीच में टोकते हैं तो वो फिर और ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं। ऐसा कभी ना करें, ये बहुत ही ख़तरनाक आदत है। सामने वाले को अपने विचार आपके सामने पेश करने दें, उनको बोलते रहने दें, जिससे उनके मन की भड़ास निकल जाए और जितना उनके मन के अंदर गुबार है वो सारा का सारा बाहर आ जाए। बिजनेस की तरह परिवार में भी दूसरों की बात सुनने में बहुत फ़ायदा होता है। फ्रांसीसी दार्शनिक थे रा, उनका कहना था कि अगर आप दुश्मन बनाना चाहते हैं तो अपने दोस्तों से आगे निकल जाएं, तो आपके दोस्त भी आपके दुश्मन बन जाएंगे। और अगर आप दुश्मनों को भी दोस्त बनाना चाहते हैं तो सबको अपने आगे निकलने दें और वो आपके दोस्त बन जाएंगे। क्योंकि कभी किसी को काटना नहीं चाहिए बीच में, उनको बोलने दें, उनको बोलने का मौका दें। आपने भी देखा होगा कि जब आप कोई परेशानी बताते हैं किसी दोस्त को तो सामने वाला दोस्त जो है वो अपनी परेशानियाँ बढ़ा चढ़ाकर बताता है। और सिमिलरली अगर आप अपनी उपलब्धियाँ किसी को बताते हैं तो सामने वाला डबल आपको अपनी उपलब्धियाँ गिनाता है कि मैंने ये भी किया है, मैंने वो भी किया है। तो सिद्धांत नंबर छः यही है, सामने वाले को ज़्यादा बात करने दें। नेक्स्ट चैप्टर है दोस्तों सातवां, कि सहयोग कैसे हासिल किया जा सके। आप एक बात सोच के देखिए कि जो आपके विचार हैं, आपको अपने विचार अच्छे लगते हैं दूसरों के विचार के बदले, तो हमारा क्या हक बनता है कि हम अपने विचारों को दूसरों के ऊपर थोपें। कभी भी सामने को ये ना बताएँ कि हम उसे कोई चीज़ बेच रहे हैं या हम उसे कोई चीज़ समझा रहे हैं। उसे अपनी समझ से ये सोचने दें कि ये मेरा ही विचार है। अगर आप धीरे-धीरे उस व्यक्ति को उस टॉपिक तक ले आते हैं जहाँ पे वो ऐसी स्थिति में आता है, हम केवल अपना विचार दें और सामने वाले को ये डिसाइड करने दें कि क्या वो विचार सही है या गलत है, बजाय इसके कि हम ज़बरदस्ती उस विचार को सामने वाले पे थोपें। तो बेसिक प्रिंसिपल यही है कि सामने वाले को ये समझने दें कि ये विचार उसी का है और उसी को फिर निर्णय लेने दें। नेक्स्ट चैप्टर है दोस्तों एक ऐसा फॉर्मूला जो आपके लिए चमत्कार कर दे। आठवां चैप्टर है ये। दोस्तों याद रखिए कि लोग हमेशा गलत हो सकते हैं, लेकिन वे कभी भी ऐसा मानेंगे नहीं। आप और मैं भी गलत हो सकते हैं, लेकिन ऐसा होता है कि हम कभी मानते नहीं। तो उनको बोलने दें, उनको अपनी बात रखने दें, कभी भी उनको टोके नहीं, उनके पॉइंट ऑफ व्यू को देखने का ट्राई करें। दोस्तों आठवां चैप्टर नेक्स्ट है, एक ऐसा फॉर्मूला जो चमत्कार कर दे। दोस्तों लोग हमेशा सही नहीं होते, लेकिन वो ऐसा मानते भी नहीं हैं। आप और मैं भी शायद कभी-कभी सही ना हों, लेकिन हम कई बार अड़ जाते हैं कि हम सही हैं, हम उस बात को मानते नहीं। तो जो व्यक्ति गलत है उसको अपने विचार रखने दें, उसको टोके नहीं, उसके विचारों का आदर करें, उसके पॉइंट ऑफ व्यू को देखने की कोशिश करें। इससे क्या होगा, एक तो आप फ्रस्ट्रेशन से बच जाएंगे, जो उसके विचार हैं या जो वो गलत बोल रहा है उससे जो फ्रस्ट्रेशन पैदा होगी उससे बच जाएंगे। आप उसके पॉइंट ऑफ व्यू को देखने की कोशिश करें कि वो ऐसा क्यों सोच रहा है या वो ऐसा काम क्यों कर रहा है, जिससे आपको उसको समझने में आसानी होगी और उसी से आपको उसकी पर्सनैलिटी की चाबी मिल जाएगी। आप उसके व्यक्तित्व के बारे में भी जान पाएंगे पूरा कि वो कैसा व्यक्ति है।
आप कारण में रुचि लेके कि वो किस कारण से ऐसा कर रहा है, परिणाम के बारे में सोचने से बच जाएँगे। और इसके अलावा आप में ह्यूमन रिलेशनशिप की कला भी विकसित हो जाएगी। दोस्तों, चर्चा में सहयोग हमेशा तभी मिलता है जब आप सामने वाले व्यक्ति के विचारों को भी उतना ही महत्व दें जितना आप अपने विचारों को महत्व देते हैं। तो दोस्तों, सिद्धांत यही है कि ईमानदारी से सामने वाले व्यक्ति के विचारों को समझने की कोशिश करें। नेक्स्ट चैप्टर है दोस्तों, लोग क्या चाहते हैं। आप ऐसे वाक्य की तलाश में हैं जो बहस ख़त्म कर दे। तो दोस्तों, ये रहे वो शब्द। मैं आपको रत्ती भर भी दोष नहीं देता। अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं भी यही करता। दोस्तों, दूसरा जो है, सहानुभूति का भूखा होता है सामने वाला। कोई भी व्यक्ति है उसको सहानुभूति चाहिए, हम ह्यूमन बींग्स को खासकर। तो अगर आप तो सिद्धांत नौ ये बोलता है दोस्तों कि सामने वाले व्यक्ति के विचारों के प्रति सहानुभूति दिखाएँ। दोस्तों, नेक्स्ट चैप्टर है, हर व्यक्ति को आग्रह पसंद होता है, रिक्वेस्ट पसंद होती है। हम अगर लोगों को सुनेंगे, उनकी बात को सुनेंगे और उन्हें सिंपथी देंगे तो हो सकता है वो जो असहमति है वो दोस्ती में तब्दील हो जाए। किसी भी काम को करने के पीछे व्यक्ति के दो कारण होते हैं, एक तो वो उन्हें अच्छा लगता है और दूसरा स्वाभाविक होता है कि उन्हें करना ही होता है। तो अगर आप लोगों को चेंज करना चाहते हैं, उनकी मेंटेलिटी चेंज करना चाहते हैं, तो उन्हें आदर्शवादी सिद्धांतों का सहारा लेकर चेंज करें। उन्हें ये बताएँ कि आप उन्हें ईमानदार समझते हैं और वो आपके बताए हुए काम को कर देंगे या जो भी काम होगा उसको जल्दी से करेंगे। दोस्तों, dalecarnegie यहाँ पे बोलते हैं कि बेशक ये सारे के सारे जितने भी सिद्धांत हैं हंड्रेड परसेंट सब पर लागू नहीं होंगे, लेकिन आज तक आपको जो रिज़ल्ट मिल रहे हैं अगर आप उनसे संतुष्ट हैं तब तो ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन अगर आपको आज तक के रिज़ल्ट ठीक नहीं मिले हैं तो क्यों ना इन बेसिक प्रिंसिपल्स को आजमा के देख लिया जाए। तो इसमें हर्ज ही क्या है। हो सकता है आपके जो रिज़ल्ट हों वो चेंज हो जाएं, एक ड्रामेटिकली या एक मैजिकल रिज़ल्ट निकले उसमें से। तो दसवां प्रिंसिपल ये है, आदर्शवादी सिद्धांतों का सहारा लें।
नेक्स्ट चैप्टर है दोस्तों इलेवेंथ। अगर ये फिल्मों में होता है, टीवीज़ में होता है, तो हमारी लाइफ में क्यों नहीं कर सकते? दोस्तों इसमें dalecarnegie जी ने बोला है कि कोई भी चीज़ को फिल्मों में ड्रामेटिकली चीज़ से पेश किया जाता है। एक को जैसे कपड़े धोने वाले पाउडर का, वॉशिंग पाउडर का एग्जाम्पल है कि दो लोग आएंगे, एक को वॉशिंग पाउडर को एक बाल्टी में डालेंगे और दूसरे को दूसरे में डालेंगे, दोनों में सेम शर्टें डालेंगे और लेकिन अचानक से निकलेगी कौन सी, जिसको हमें बेचना होता है वो चीज़ शर्ट जो है वो वाइट निकलेगी और दूसरी येलो ही रह जाएगी या कम वाइट होगी उसके मुकाबले में। तो नाटकीय ढंग से ड्रामेटाइज करके चीज़ों को पेश करना शुरू करें। उससे क्या होगा, लोग ज़्यादा आकर्षित होते हैं, अरे वाह ये वाला सर्फ एक्सेल, कि अरे वाह ये वाला वॉशिंग पाउडर ज़्यादा अच्छा है, इसको लेते हैं। सेम चीज़ों को, फैक्ट्स को अगर आप नाटकीय ढंग से पेश करेंगे तो लोग उसमें ज़्यादा जल्दी विश्वास करते हैं और उसको मान भी लेते हैं। तो चीज़ों को या अपने विचारों को थोड़ा नाटकीय ढंग से पेश करें। दोस्तों इसमें एग्जाम्पल्स जो है ना वो बुक्स में दिए गए हैं, आपको ये बुक खुद खरीद के पढ़नी पड़ेगी एक बार। बहुत ज़बरदस्त बुक है, अलग-अलग एक एक चैप्टर में क-, कम से कम पाँच पाँच छः छः एग्जाम्पल दिए गए हैं, जिससे आप उ-, इन प्रिंसिपल्स को और अच्छे तरीके से समझ पाओगे। नेक्स्ट और लास्ट चैप्टर है इस सेशन का, अ, थर्ड पार्ट का, कि चुनौती दें। जब कुछ काम ना आए तो सामने वाले को चुनौती दें। इसमें एक एग्जाम्पल दिया है दोस्तों चार्ल्स श्वैब का, कि वो टहलते टहलते जब अपनी आयरन की फैक्ट्री में जाते थे तो एक बार उन्होंने शिफ्ट में देखा कि वो कुछ प्रोडक्ट्स जो हैं वो आठ नंबर ही बना पाए उनके मज़दूर जो हैं एक सेशन में। तो उन्होंने मैनेजर को बुलाया और वहाँ पर उनसे पूछताछ की कि ऐसा क्यों है। तो मैनेजर ने कहा कि आमतौर पर जितना मैन पावर है उतने ही तरीके से वो लोग इस काम को कर रहे हैं और यही उनका आठ प्रोडक्ट्स ही बनते हैं। तो उस रात चार्ल्स श्वैब ने क्या किया, एक बड़ा सा आठ उन लेबर्स के सामने फ्लोर पे लिख दिया। तो एक बड़ा सा आठ फ्लोर पे लेबर के सामने लिख दिया। तो सभी को पता था कि ये आठ आंकड़ा जो है ये दर्शाता है कि इन्होंने इतने प्रोडक्ट्स बनाए। अब सुबह की शिफ्ट आई तो जैसे ही वो लेबर आए, वहाँ पे मज़दूर आए, उन्होंने बड़ा सा आठ देखा फ्लोर पे बना हुआ। तो उन्होंने अपने मैनेजर साहब से पूछा कि मैनेजर साहब ये क्या है? तो मैनेजर साहब ने बोला कि चार्ल्स सर आए थे और उन्होंने ला-, रात के जो आठ थे प्रोडक्ट के नंबर्स हैं, वो इस पे बनाए हैं। तो ऑटोमेटिकली उनके दिमाग में एक मैसेज चला गया कि हमें आठ से ज़्यादा प्रोडक्ट बना के आज दिन में देने हैं। तो उस टीम ने आठ से ज़्यादा प्रोडक्ट, नौ प्रोडक्ट बना के उस दिन दिए। चार्ल्स श्वाब फिर शाम को आए, उन्होंने सुना नौ बनाए हैं, उन्होंने नौ लिख दिया। शाम की टीम जब आई तब उन्होंने वो नौ लिखा हुआ देखा। अब सिमिलरली उस उनके दिमाग में भी सेम आया कि ये किस लिए लिखा है। मैनेजर ने सेम चीज़ बताई कि सुबह वाली टीम ने नौ प्रोडक्ट्स डिलीवर करके दिए हैं, पूरे कंप्लीट करके। तो उन वर्कर्स ने नौ से ज़्यादा प्रोडक्ट डिलीवर करके उस रात में दिए। तो जब भी आपको अपनी टीम से काम करवाना है या किसी से काम करवाना है तो उसके सामने चुनौती पेश करें, थोड़ा उसको एक गोल दें। अब चुनौती पेश करने से dalecarnegie बोलते हैं कि हमारा ये मकसद नहीं है कि वो घटिया वाली पैसे कमाने की चुनौती देना कि कौन कितना ज़्यादा पैसे कमाता है। ये एक अवसर होता है कि कौन खुद को ज़्यादा अच्छा साबित कर सकता है, एक लीडरशिप के बारे में, एक शोमैनशिप के बारे में कि कौन उस अवसर को एक्सेप्ट करके, ग्रास्प करके अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन को बाहर लाता है। तो जब भी कुछ काम ना करे तो सिद्धांत यही है, चुनौती दें। इस तरीके से दोस्तों हमारे ये बारह चैप्टर ख़त्म हुए सेकंड पार्ट के, सॉरी थर्ड पार्ट के। अब मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, सब पार्ट, पार्ट में, वो है फोर्थ पार्ट। तो I hope आपको दोस्तों ये थर्ड पार्ट अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और इसको इग्नोर मत कीजिए दोस्तों। बहुत ही पावरफुल बुक है, इसके जो प्रिंसिपल्स हैं बहुत ही पावरफुल हैं और सबसे पहले यही मैं सजेस्ट करूँगा अपने देखने वाले को, व्यूअर्स को, कि इस बुक को ज़रूर पढ़ें। चाहे आप किसी गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करते हैं, चाहे प्राइवेट में काम करते हैं, प्राइवेट वालों के लिए तो और भी ज़्यादा इसको पढ़ना चाहिए। साथ में जिनके बड़े-बड़े परिवार हैं उनको भी ये पढ़ना चाहिए, जिससे आप ह्यूमन रिलेशनशिप के बारे में जानोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.